हेलो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे की हिंदी और पंजाबी आदी लेंग्वीज में डेट को कैसे लिखा जाता है और डेट को कंट्री के इसाब से कैसे बदल जाता है के बारे में सीखेंगे तो सबसे पहले डेट को कंट्री वाइस भी चेंज कर सकते है इसके लिए क्या करना है और यहाँ पे देड पर क्लिक करेंगे डेट करने के बाद यह देखो location यहां पर आया हुआ है जैसे यहां पर English India यह English India यहां पर select किया हुआ है अगर इसको country wise date को change करना है जैसे यहां पर दिया गया यह country wise आ गया suppose करो English India यहां पर हम करेंगे English Australia यहां पर दिया हुआ है तो इस country में इसको change करना है तो यहां पर click करेंगे और क्लिक करने के बाद OK पर क्लिक करेंगे, यह देखो इसमें चेंज हो जाएगा या किसी और कंट्री में इसको चेंज करना है तो फिर हम यहां पर number format पर जाएंगे mall number format और यहां पर date पर जाएंगे, यहां पर Australia की जगा अगर और कंट्री चाहिए और country में इसको change करना है तो हम इसको और country में change कर देंगी जैसे दिए दिखो बहुत सी यहां पर countries है जो भी हमें चाहिए उस country में हम इसको change कर देंगी इसमें चाहिए तो यहां पर click करेंगे OK पर click करेंगे तो इसमें यह change हो जाएगी तो country wise भी हम इसको date formula को change कर सकते हैं इसके बाद इसको English India रहने देते हैं तो इसके लिए हम फिर यहां पर जाएंगे more number formula पर जाएंगे और date पर जाएंगे और यहां पर English India चाहिए तो यहां पर English India यह date और इसके बाद OK पर click या यह English India बन के आ جाएगा तो country wise भी हम date format को change कर सकते हैं इसके बाद आगे हम करेंगे कि language के इसाब से कैसे date को change कि जाता है जैसे suppose करो इसी date को हमने तमिल में लिखना है तो कैसे लिखेंगे पंजाबी में लिखना है तो कैसे लिखेंगे इंदी में लिखना है तो कैसे लिखेंगे तो ये करने के लिए हम क्ये करेंगे यहां पर क्लिक करेंगे suppose करो इसको पंजाब B में हमने change करना है date format को तो ये काम कैसी करना है यहां पर number format पर जाएंगे more number format पर क्लिक करेंगे date पर जाएंगे यहां पर जाने के बाद यहां पर क्लिक करेंगे यहां पे क्लिक किया यहां पे क्लिक करने के बाद हम इसको पंजाबी में करना चाहते है पी यहां पे क्लिक किया इसके बाद यहां पे पंजाबी हम लेंगे जैसे यहां पे पंजाबी इंडिया यहां पे आगया पंजाबी इंडिया यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे क्लिक करने के बाद यह देखो पंजाबी इंडिया इसके भी यहाँ पे option आ जाएंगे तो हमें किस format में चाहिए suppose करो यह format हमें चाहिए यहाँ पे क्लिक किया यहाँ पे क्लिक करने के बाद okay पे क्लिक किया है तो ये दिखो तो ये जो है ये पंजाबी language में date change हो जाएगी ये दिखो ये जो है यहां पे day आया हुआ है इसके बाद आगे हमारा month name आया हुआ है इसके बाद ये year तो ये पंजाबी में भी हम इसको change कर सकते हैं अगर हम चाहते हैं कि ये जो date है ये हिंदी में change हो तो हिंदी में date को change करने के लिए हम क्या करेंगे फिर यहां पे जाएंगे इसके बाद more number format पे क्लिक किया date पे क्लिक किया date पे क्लिक करने के बाद यहां पे ये जो पंजाबी India यहां पे यहां पे हम More button पे कलिक करेंगे और Hindi यहां पे Select करेंगे H दबाएंगे और H दबाने के बiosaद यह देखो Hindi यहां पे आगया है Hindi पे हिंदी के यह उपर यहां से कोई भी option हम Select करेंगे जैसे Suppose करो हमें Hindi में चाहिए तो यह यह वाला format चाहिए तो हिंदी में भी हम डेट को चेंज कर सकते हैं अगर ये हिंदी में है इसके बाद अगर हमें ये इंग्लिश में चाहिए फिर तो ये कैसे करेंगे फिर हम यहां पर क्लिक करेंगे नमबर फॉर्मेंट पर जाएंगे मौर नमबर फॉर्मेंट पर जाएंगे और यहां पर डेट पर क्लिक करने के बाद यहां पर मौर बटन पर क्लिक करेंगे और यहां पर ए क्लिक किया हो और इंग्लिश यहां पर इंडिया आ जाएगा इंग्लिश इंडिया यहां पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे ये देखो English India ये जो है English में ये change हो जाएगी date तो इस तरह से हम date को किसी भी language में change कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने date को countries के इसाब से change कैसे कैसे किया जाता है और पंजाबी हिंदी आदी language में date format को कैसे change किया जाता है के बारे में सीखा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छे लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद